स्टूडेंट्स, आज हम बीए पार्ट वन प्रमुख भारतीय राजनीतिक विचारक में तिलक के विचारों का अध्ययन करेंगे। इससे पूर्व हम तिलक के शिक्षा संबंधी, राजनीतिक संबंधी और सामाजिक विचार उनके हम पढ़ चुके हैं। आज हम उसी क्रम में आगे बढ़ते हुए तिलक का भारतीय अशांति के जनक इसका अध्ययन करेंगे। तो क्या तिलक भारतीय अशांति के जनक थे या नहीं? स्टूडेंट, सर वैलेंटाइन शिरोले ने अपनी पुस्तक इंडियन अनरेस्ट में तिलक को भारतीय अशांति के जनक की संज्ञा दी है और कहा है कि वे जनता में द्वेष फैलाने वाले सबसे खतरनाक अग्रदूतों में एक थे। इस प्रकार की संज्ञा का प्रयोग करते हुए शिरोले का आशय यह रहा है कि तिलक ने भारतीय जनता को ब्रिटिश सरकार के विरुद्ध सशस्त्र विद्रोह के लिए प्रेरित किया। वस्तुस्थिति यह है कि तिलक ने भारतीय जनता को सशस्त्र विद्रोह के लिए नहीं, वरन शांतिपूर्ण जन आंदोलन के लिए प्रेरित किया था। उनका कार्य हिंसा और क्रांति को प्रोत्साहन देना नहीं था। इस प्रकार तिलक का यह अर्थ में भारतीय अशांति के जनक नहीं थे, जिस अर्थ में शिरोले ने तिलक के लिए इस प्रकार की संज्ञा का प्रयोग किया था। ठीक है, ये एक क्वेश्चन आपके बनता है कि तिलक को भारतीय अशांति का जनक किसने कहा, तो आपको ध्यान रखना ये सर वैलेंटाइन शिरोले ने कहा था। ठीक है, तिलक भारतीय स्वतंत्रता के लिए समर्पित व्यक्ति थे, जिसने जन जन में मन और मस्तिष्क में स्वतंत्रता में गहरी चाह उत्पन्न कर दी थी। स्वतंत्रता हमारा जन्मसिद्ध अधिकार है और हम इसे लेकर रहेंगे का नारा देकर उन्होंने जनता को आत्मविश्वास से भर दिया और जनजागृति तथा शांतिपूर्ण जन आंदोलन का मार्ग अपनाकर उन्हें देश की स्वतंत्रता के लिए प्रेरित किया। उन्होंने जनता के मन और मस्तिष्क में देश की परतंत्रता के प्रति अशांति उत्पन्न कर दी और इस दृष्टि से उन्हें भारतीय अशांति के जनक का सम्मान अवश्य ही प्राप्त हुआ। डॉक्टर वर्मा लिखते हैं कि तिलक ने भारतीय राष्ट्रवाद की नींव का निर्माण किया और अशांति तथा राजद्रोह की भावना तीव्र की, किंतु उन्हें सशस्त्र विद्रोह या सामूहिक हिंसा में कोई विश्वास नहीं था। तो स्टूडेंट्स, तिलक के लिए जो वैलेंटाइन शिरोले ने कहा है कि तिलक भारतीय अशांति के जनक थे, वो गलत है। हालांकि तिलक का जो शस्त्र थे, जो उनके साधन थे, वो निश्चय ही आक्रामक थे, जैसे कि निष्क्रिय प्रतिरोध, स्वदेशी बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा। उनका जो औजार थे, उनके जो शस्त्र थे, वो निश्चय ही ऐसे थे जो युवाओं में जोश भर देने वाले थे। जैसा कि उनका एक महत्वपूर्ण नारा है कि स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूँगा। साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि अगर हम ब्रिटिश शासन, अगर हम विदेशी शासन की दासता को स्वीकार कर रहे हैं तो ये हमारी स्वयं की कमी है कि हम किसी को अपने ऊपर शासन देने, शासन करने का मौका दे रहे हैं। तो ये सारी बातें हमारे ऊपर, स्वयं के ऊपर निर्भर करती है। तो निश्चय ही तिलक तिलक भारतीय अशांति के जनक थे, क्योंकि उनके द्वारा जो साधन अपनाए गए वो वास्तव में क्रांतिकारी थे। अब इसमें आता है तिलक और समाज सुधार। तो क्या तिलक समाज सुधारों के विरोधी थे? तो स्टूडेंट्स, इसमें सबसे पहला आता है समाज सुधार की तुलना में राजनीतिक स्वतंत्रता को तिलक ने हमेशा प्राथमिकता दी है। तिलक की मान्यता थी कि सबसे प्रमुख समस्या देश की परतंत्रता है, अतः हमारे द्वारा अपनी समस्त शक्ति देश की स्वतंत्रता का वातावरण बनाने में लगा दी जानी चाहिए। यदि इस विदेशी शासन को समाप्त न किया जा, न किया जा सके तो इस विदेशी शासन की शक्ति को यथासंभव कम अवश्य ही किया जाना चाहिए। देश के स्वतंत्र हो जाने पर जनता के द्वारा निर्वाचित विधायक स्वतंत्र आलोचना के वातावरण में सामाजिक परिवर्तन की समस्याओं पर उचित निर्णय ले लेंगे। तिलक देश की स्वतंत्रता के महान कार्य के प्रति समर्पित थे। यथार्थवादी दृष्टिकोण के कारण वे अपनी और देश की समस्त शक्ति इस एक ही कार्य में लगा देना चाहते थे। उनका ये कहना था कि सामाजिक प्रगति राजनीतिक मुक्ति की कसौटी नहीं है। सन अठारह सौ निन्यानवे में उन्होंने बर्मा में जो कुछ देखा था उनके दृष्टिकोण की पुष्टि कर दी थी। बर्मा में सामाजिक स्वतंत्रता भारत की अपेक्षा अधिक थी, किंतु बर्मा की राजनीतिक स्थिति भारत से अच्छी नहीं थी। तो इस प्रकार तिलक का ये मानना था कि भारत में समाज सुधार की तुलना में राजनीतिक स्वतंत्रता ज़्यादा जरूरी है। दूसरा है समाज सुधार कार्य में ब्रिटिश शासन और विदेशी नौकरशाही के हस्तक्षेप का तिलक ने सदैव विरोध किया। उन्नीसवीं सदी में हिंदू समाज सुधार आंदोलन, जैसे कि ब्रह्म समाज जो कि राजा राममोहन राय के द्वारा शुरू किया गया था। आर्य समाज, प्रार्थना समाज, सामाजिक जीवन में सुधार हेतु सरकार द्वारा कानून बनाए जाने के विरुद्ध नहीं थे। इस कार्य के लिए उन्होंने सरकार से आग्रह किया और सरकार की सहायता भी की, लेकिन समाज सुधार के संबंध में तिलक का दृष्टिकोण थोड़ा अलग था। तिलक का कहना था कि यदि ब्रिटिश शासन और नौकरशाही को सामाजिक जीवन में हस्तक्षेप करने दिया जाए, किसे? ब्रिटिश शासन और नौकरशाही को यदि हर व्यक्ति के सामाजिक जीवन में हस्तक्षेप करने दिया जाए तो इससे ब्रिटिश शासन की शक्ति का प्रसार होगा। अतः स्वतंत्रता प्रेमी तिलक इस स्थिति को अच्छा नहीं मानते थे। तिलक को यह बात अपमानजनक भी लगती थी कि हिंदू लोग नौकरशाही के समक्ष जाकर उनसे समाज सुधार कानून बनाने की याचना करें। उन्हें ये बात बिल्कुल गवारा नहीं थी, ठीक है। तो इसलिए उनका ये मानना था कि समाज सुधार कार्य में ब्रिटिश शासन और विदेशी नौकरशाही का हस्तक्षेप के वो विरोधी थे। नेक्स्ट आता है पश्चिम के सामाजिक जीवन के अंधानुकरण का विरोध। तिलक सामाजिक परिवर्तन के विरुद्ध नहीं थे, लेकिन वे पश्चिम के सामाजिक जीवन के अंधानुकरण का विरोध करते थे। उदाहरण के लिए तिलक का विचार था कि लड़कियों को शिक्षा तो अवश्य दी जानी चाहिए, किंतु वे पाश्चात्य सभ्यता के रंग में रंगने के विरुद्ध थे। क्या कहा उन्होंने कि लड़कियों को शिक्षा दिया जाना ये ये नहीं है कि हम पाश्चात्य शिक्षा और सभ्यता को अपना रहे हैं, हम शिक्षा के समर्थक हैं, लेकिन पाश्चात्य सभ्यता को अपनाने या वहाँ के रंग ढंग को अपनाने के विरोधी हैं। तिलक ने यह बात भी तिलक से यह बात भी छिपी हुई नहीं थी कि ईसाई लोग समाज कार्य की आड़ में कुटिल तरीके से धर्म परिवर्तन का खेल उस समय खेल रहे थे, जो कि उन्होंने जिसका उन्होंने पूरी तरह से विरोध किया। तिलक हिंदू समाज को कमज़ोर करने वाली बुराइयों से परिचित थे, उन्हें वे मिटाना चाहते थे, पर समाज सुधार की पद्धति के संबंध में उनके विचार पश्चिम से अत्यधिक प्रभावित तत्कालीन समाज सुधारकों जैसे कि रानाडे, गोखले, आगरकर और मालाबारी आदि से उनके विचार मेल नहीं खाते थे। हिंदू सामाजिक प्रणाली के महान मूल्यों में उनकी गहरी आस्था थी और वे भारतीय समाज की प्रगति भारतीय आदर्शों के अनुरूप ही चाहते थे। तिलक के अनेक तिलक ने अनेक अवसरों पर और स्पष्ट रूप से अपने समाज सुधार विषयक दृष्टिकोण का परिचय दिया। तिलक अस्पृश्यता की प्रथा के पूरी तरह से विरोधी थे। उन्होंने गणेश उत्सव के जुलूसों में नीची और ऊंची सभी जातियों को शामिल होने तथा गणेश की प्रतिमाएं स्थापित करने का की आज्ञा दी। उन्होंने भेदभाव को समाप्त करा। उन्होंने 1918 में बम्बई अधिवेशन में घोषणा की कि सभी भारतीय एक ही मातृभूमि की संतान हैं और अस्पृश्यता को किसी भी नैतिक या आध्यात्मिक आधार पर उचित नहीं ठहराया जा सकता। तिलक अस्पृश्यता के पूरी तरह से विरोधी थे। उन्होंने समाज सुधार के संबंध में कुछ प्रस्ताव रखे, वो इस प्रकार हैं। लड़कों के विवाह की न्यूनतम आयु 20 वर्ष और लड़कियों के विवाह की आयु 16 वर्ष हो। 40 वर्ष से अधिक आयु के पुरुष विवाह न करें और यदि वे विवाह करना चाहते हैं तो वो किसी विधवा स्त्री से विवाह करें। विवाह उत्सव पर मद्यपान बंद कर दिया जाए। दहेज का चलन रोक दिया जाए। विधवा स्त्रियों को विरूप नहीं किया जाए। अस्पृश्यता का पूर्ण रूप से उन्मूलन किया जाए। जनता में शिक्षा का अधिकाधिक प्रचार प्रसार किया जाए। शिक्षा में धार्मिक शिक्षा का को सम्मिलित किया जाए। प्रत्येक समाज सुधारक अपनी मासिक आय का दसवां भाग सार्वजनिक कार्य में खर्च करें। तो ये वे सारे प्रस्ताव हैं जो तिलक ने समाज सुधार के संबंध में प्रस्तावित किए। तिलक ने, तिलक के घोर विरोधी वैलेंटाइन शिरोले ने निराधार युक्तियाँ जुटा जुटा कर यह सिद्ध करने की चेष्टा की कि तिलक पुरातनपंथी और रूढ़िवादी थे। इसीलिए उन्होंने यह कहा कि तिलक अशांति के जनक हैं, जिनमें धार्मिक या सामाजिक सुधारों के प्रति कोई रुचि नहीं थी। तिलक एक निश्चित और स्पष्ट सामाजिक दर्शन था और वे समाज सुधार चाहते थे। उन्हें पुरातनपंथी और रूढ़िवादी कहने का कोई भी आधार या औचित्य नहीं है। तो स्टूडेंट्स, इन सारी बातों से यह स्पष्ट हो जाता है कि वैलेंटाइन शिरोले ने जो तिलक पर अशांति का जनक होने का दावा किया या तो जो उनको उपाधि दी, वो अपने आप में निराधार है, अपने आप में गलत है, क्योंकि तिलक ने समाज सुधार के साथ साथ उन्होंने राजनीतिक स्वतंत्रता को प्राथमिकता दी, जो कि उस समय की डिमांड थी, उस समय उसी चीज़ की ज़रूरत थी। उन्होंने समाज सुधार कार्य में ब्रिटिश शासन और विदेशी नौकरशाही के हस्तक्षेप का विरोध किया, वो भी उस समय आवश्यक था। समाज सुधार कार्य धीरे धीरे और जनमत निर्माण से ही संभव होगा, ऐसा उनका मानना था। तिलक ने अपने शस्त्र में स्वदेशी बहिष्कार, राष्ट्रीय शिक्षा आदि सभी को अपनाया, जो कि वास्तव में सही और उचित था। अतः सारी बातें तिलक के लिए गलत साबित होती है, निराधार है। अतः तिलक भारतीय अशांति के जनक नहीं थे। स्टूडेंट्स, इससे आगे हम तिलक के अन्य विचारों को के साथ में उनके जो विचार हैं, उनका योगदान है, उनको देखेंगे। Thank you.